नमस्ते और ओम शांति, आप सब श्रोताओं को आपका स्वागत है आपके ही channel seek the soul the truth lies within में। आत्मा ही सत्य है, आत्मा को पहचाने तो परमात्मा से कनेक्शन हो जाएगा। और ये सारी चीज़ें हम ब्रह्मा कुमारीज में सीखते ही हैं। वहाँ पर आपको स्पिरिचुअल यूनिवर्सिटी ब्रह्मा कुमारीज में आपको ये सारा स्पिरिचुअल नॉलेज दिया जाता है, वो भी निःशुल्क। तो आज के वरदान में दो सौ दिन के वरदान में जाने से पहले जो लोग इसको इंस्टाग्राम पर सुन रहे हैं और फ़र्स्ट टाइम सुन रहे हैं, उनको अगर यूट्यूब के चैनल पर जाकर के बाकी और भी सारे टॉपिक्स पे चीज़ें सुननी है, जैसे कि आपका डाइट हो गया, आपका रिलेशनशिप्स हो गया, आपका, आपके वहाँ पर सिटिंग एक्सरसाइजेस चेयर के ऊपर योगासन हो गया आपके, उसके बाद में आपका स्लीप पैटर्न्स हो गया, ये सारी चीज़ें डिप्रेशन के बारे में भी कैसे निकलना है, क्या चीज़ है, उसके बारे में भी प्लेलिस्ट बनाई हुई है यूट्यूब में आप चेक कर सकते हैं वहाँ पे आकर के, और औरों के साथ भी शेयर करिएगा ज़रूर। तो आज के ईश्वरी वरदान में आगे बढ़ते हैं। परमपिता परमात्मा हमें इस स्पिरिचुअल नॉलेज में क्या सब सिखाते हैं और क्या समझाते हैं, क्या चीज़ चेंज करनी है हमें अपने अंदर। देखें इसको। बाबा कहते हैं मन मत मतलब अपने मन मर्ज़ी से चलना, माई वे द हाईवे जिसको कहते हैं ना, मेरी मर्ज़ी, मैं जो करूँ मेरी मर्ज़ी। मन मत, परमत, औरों की मत सुनना। कलयुग चल रहा है परमात्मा कहते हैं, तो कलयुग में अपनी बुद्धि भी मलिच बन चुकी है, अपवित्र बन चुकी है, क्योंकि क्रोध है, अहंकार है, ईर्ष्या, घृणा है, ये चीजें हमारे मन में चल रही होती हैं, तो उसके अंदर सच्चा सफा रास्ता ढूंढना मुश्किल होता है। इसको कहते हैं मनमत। परमत, कलयुग है तो 99 टू 100% सारी आत्माएँ अपवित्र हैं परमात्मा के अनुसार। क्यों? क्योंकि कलयुग का अंत चल रहा है, ना शरीर पवित्र है, सबके शरीर में बीमारी है कोई ना कोई प्रकार की, शरीर भी अपवित्र। क्यों शरीर अपवित्र? क्योंकि आत्मा अपवित्र हो गई है, तो शरीर भी अपवित्र हो गया है। तो परमात्मा कहते हैं मनमत, परमत को समाप्त कर, औरों की भी सुनना बंद करो। किसकी सुनना? वो कर श्रीमत पर, परमपिता परमात्मा गॉड फादर, उनकी श्रीमत, श्री श्रेष्ठ पवित्र मत, गाइडेंस, हाईएस्ट गाइडेंस पर की कमाई जमा करने वाले पद्मा पदम भाग्यशाली भवा। तब जाकर के हम पद्मा पदम भाग्यशाली, पद्मा पदम मतलब कि अरब खरब पति आपको जो कहते हैं, है ना। तो विस्तार में चलेंगे। श्रीमत पर चलने वाले एक संकल्प भी मनमत व परमत पर नहीं कर सकते। आपको परमपिता परमात्मा गाइड कर रहे हैं ताकि आपके द्वारा कोई पाप ना हो। पाप कर्म होने से बोझा बढ़ता है, मूड स्विंग होता है, मूड ऑफ होता है, दिन भर खुशी खत्म हो जाती है। और हम करते किस किस प्रकार के पाप हैं, और के बारे में बुरा सोचना, और के बारे में बुरा बोलना, और के अंदर बुरा देखना, कमी कमजोरियाँ निकालना औरों की, और क्या पाप करते हैं हम? लोभ करना, अहंकार करना, ईर्ष्या, घृणा करना, ये सारी चीज़ें, काम वासना तो है ही। तो परमात्मा कहते हैं ये सारी चीज़ें क्या होती हैं? ये मनमत पे या परमत की बातें होती हैं। तो या तो हम गलत संगत में आके करते हैं कर्म, या तो फिर अपनी मर्ज़ी से ही हम गलत कर्म करते हैं, हमें पता ही नहीं होता। तो परमात्मा कहते हैं श्रीमत पर चलने वाले एक संकल्प भी मनमत व परमत पर नहीं कर सकते। जब हमें आध्यात्मिक ज्ञान मिलता है ब्रह्मा कुमारी में तो हमें समझ आता है कि क्या राइट डायरेक्शन है, क्या रॉन्ग डायरेक्शन है, किससे हम आत्मा भारी होंगी और दुखी होंगी और किससे हम आत्मा हल्की होंगी और सुखी होंगी। तो बाबा कहते हैं स्थिति की स्पीड यदि तेज नहीं, स्थिति की स्पीड यदि तेज नहीं होती है तो ज़रूर कुछ ना कुछ श्रीमत में मनमत व परमत मिक्स है। कभी कभी हम अच्छे से MEDITATION करते हैं, कभी कभी हमारा परमात्मा में लगन होता है, मगन होते हैं परमात्मा की याद में, प्रेम में। कभी कभी माया हमारे ऊपर परछाया डाल देती है, तो कभी कभी हमारे अंदर मूड स्विंग होते हैं, कोई छोटी छोटी बातों में हम उलझ जाते हैं, फंस जाते हैं किसी विघ्न में, चाहे वो दुनियावी विघ्न हो, चाहे धन का विघ्न हो, संबंध का विघ्न हो, सेहत का विघ्न हो, उसमें हम फंस जाते हैं। तो उसमें क्या होती है, हम अपनी मनमत या औरों की बोली हुई चीज़ें शुरू कर देते हैं। जैसे कि हम वेजिटेरियंस हैं सारे के सारे, फॉर एग्जाम्पल आपके कोई बीमार पड़ा, अचानक से क्या हुआ, अरे मैं तो बीमार हो गया हूँ या हो गई हूँ, डॉक्टर ने बोला नॉनवेज खाना बड़ा ज़रूरी है, है ना। तो यहाँ पे है कि कर्म एक हो गया, परमात्मा ने बोला श्रीमत दी हुई कर्म, वेजिटेरियनिज्म। तो यहाँ पर आ जाता है अरे शरीर, अब किस चीज़ की तरफ जाऊँ मैं, तो यहाँ पे परमत आई है, डॉक्टर की परमत, श्रीमत तो नहीं है ना। श्रीमत कहता है कि वेजिटेरियनिज्म जो भी हो जाए आपको वेजिटेरियनिज्म छोड़ना नहीं है, आपको पवित्र रहना है, है ना। और आपको और आत्माएँ, पशु आत्माओं की भी रिस्पेक्ट करनी है, उनका मर्डर होने से आपको बचाना है। आप नहीं खाएँगे तो ऑब्वियसली और लोग खाएँ ना खाएँ, लेकिन आपकी तरफ से पाप नहीं हुआ। तो ये एक चीज़ हो गई। लेकिन डॉक्टर ने कहा परमत कही कि आपको खाना चाहिए क्योंकि आपकी सेहत खराब हो जाएगी, ठीक कैसे हो गया, आप खाना शुरू कर दिया। तो इसको कहते हैं परमत और मनमत अपनी। तो परमात्मा कहते हैं कलयुग में तो किसी की सुनने अगर आप लग गए तो श्रीमत के अलावा अगर आप सुनने लगे तो आपके ऊपर पाप का बोझा और बढ़ता जाएगा। <clears throat> फिर बाबा कहते हैं कुछ ना कुछ श्रीमत में मनमत व परमत मिक्स है। मनमत अर्थात अल्पज्ञ आत्मा के संस्कार अनुसार जो संकल्प उत्पन्न होता है वह स्थिति को डगमग करता है। मन अर्थात अल्पज्ञ आत्मा के संस्कार, जो हम आत्मा हैं, हमारे जो संस्कार हैं बने हुए हैं, अपवित्र संस्कार बने हुए हैं, कुछ समय के जो इच्छाएँ रखी हुई हमने कि फटाफट ये मिल जाए, फटाफट ये हो जाए, वो हो जाए, तो उसके संस्कार के अनुसार हम क्या करते हैं, थोड़ी देर की खुशी, थोड़ी देर की सुख के लिए हम परमात्मा की श्रीमत को ठुकरा देते हैं और मन मत पे चला चलता है ना, क्या होता है, अभी नहीं चलो एक साल बाद, दो साल के बाद छोड़ देंगे, दस साल के बाद में छोड़ देंगे, अभी तो बहुत टाइम पड़ा हुआ है अभी। तो परमात्मा कहते हैं ये चीज़ करने से वो संस्कार कड़ा होता जाता है। तो परमात्मा कहते हैं संकल्प उत्पन्न होता है वह स्थिति को डगमग करता है।
इसलिए चेक करो और कराओ, खुद भी चेक करो और कोई अगर सीनियर हो, कोई बड़ी आत्मा हो जो कि बहुत समय से इस ज्ञान में चल रही है, उनसे चेक करवाओ क्या मेरा सोचना ठीक है, क्या मेरा बोलना ठीक है, क्या मेरा करना ठीक है, चेक करवाओ, है ना। एक कदम भी श्रीमत के बिना ना हो, तब पद्मों की कमाई जमा कर पद्मा पद्म भाग्यशाली बन सकेंगे। पद्मों की कमाई, किस चीज़ की कमाई हो रही है यहाँ पर? दुनिया वाले तो धन के पीछे पड़े हुए, परमात्मा कहते हैं तुम अपने संस्कारों की कमाई करो कि तुम ऐसे संस्कार बना पाओ, ऐसी हैबिट, संस्कार मतलब ऐसी आदतें बना पाओ जो कि तुम्हें बहुत ही फायदे में डालें भविष्य में। इंसान कहता है कि धन लुट गया, सब लुट गया, लेकिन अगर संस्कार नहीं लुटे तो आप फिर से वो धन कमा सकते हैं। लेकिन अगर आपका संस्कार लुट गए, आपका कैरेक्टर खराब हो गया, तो वो धन कमाना, वो सुख वापस से लाना, वो खुशियां वापस से लाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो परमात्मा कहते हैं कि आपका धन लुट जाए लेकिन आपके संस्कार ना लुटे, आपका कैरेक्टर ना लुटे, उसके लिए श्रीमत पर चलना बहुत ज़रूरी है। तो आज के ये ईश्वर वरदान, अगर आपको कोई कमेंट्स में डालना है तो आप ज़रूर डालिए कमेंट। अगर आपको कोई चीज़ लगी कि आपको ऐड करनी है तो आप ज़रूर ऐड करिएगा इसके अंदर। ये आपका ही चैनल फ्री है आपके लिए कमेंट्स करने के लिए। तो आपका दिन सुखी हो, खुश हो और आप खुश रहें और परमात्मा की श्रीमत पर चलते रहें। और क्या है परमात्मा की श्रीमत, वो आकर के आप ब्रह्मा कुमारी इसमें भी सीख सकते हैं। ओम शांति।